Welcome again all of you. आज हम डिस्कस करेंगे जी प्रस्तावना के बारे में, संविधान की प्रस्तावना। ठीक है, प्रस्तावना क्या है जी? संविधान का दर्शन रूप है। प्रस्तावना के बारे में कुछ एक पॉइंट नोट करके लिखिएगा जी। सबसे पहले प्रस्तावना क्या है जी? संविधान का दर्शन रूप, संविधान का दर्शन रूप किसको कहा गया है जी? प्रस्तावना को कहा गया। क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा संविधान का दर्शन रूप किसे कहा गया जी? संविधान को। अगला पॉइंट, संविधान की कुंजी भी किसे कहा गया है? संविधान की कुंजी, तो संविधान की कुंजी भी प्रस्तावना को कहा गया। ठीक है, संविधान की आत्मा, संविधान की आत्मा कहा था प्रस्तावना को, किसने कहा था जी? ठाकुर भार्गव दास ने। तो ठाकुर भार्गव दास ने संविधान की प्रस्तावना को क्या कहा था? संविधान की आत्मा। संविधान की आत्मा किसने कहा था प्रस्तावना को? तो ठाकुर भार्गव दास ने। यहाँ नोट डाल के एक बात लिखो, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा किसे कहा था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा था आपका आर्टिकल बत्तीस को, आर्टिकल बत्तीस। ठीक है जी, आर्टिकल बत्तीस क्या कहता है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार है जो, ठीक है, उसको कहा था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा। तो आर्टिकल बत्तीस संविधान की आत्मा किसने बताया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। ठीक है, प्रस्तावना को अगला पॉइंट आता है जी, प्रस्तावना को दीर्घकालीन सपनों का विचार बताया था। दीर्घकालीन सपनों का विचार, सपनों का विचार किसने बताया था? दीर्घकालीन सपनों का विचार बताया था कृष्णा स्वामी अय्यर ने। कृष्णा स्वामी अय्यर ने, कृष्णा स्वामी अय्यर ने क्या बताया था? दीर्घकालीन सपनों का विचार बताया था। इसके अलावा राजनीतिक जन्म कुंडली बताया था प्रस्तावना को। प्रस्तावना को क्या कहा था? राजनीतिक जन्म कुंडली, किसने कहा था? तो प्रस्तावना को राजनीतिक जन्म कुंडली कहा था के एम मुंशी ने। के एम मुंशी ने राजनीतिक जन्म कुंडली कहा था। प्रस्तावना को कहाँ से लिया गया है? तो प्रस्तावना को यूएसए से लिया गया है। प्रस्तावना को यूएसए से लिया गया। ठीक है, समझ आ गई इतनी बात आपको? तो सब प्रस्तावना को क्या कहा गया? संविधान का दर्शन रूप, संविधान की कुंजी, संविधान की आत्मा किसने कहा था? ठाकुर भार्गवदास ने। लेकिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा आर्टिकल बत्तीस को कहा था, जो क्या है जी आपका आर्टिकल बत्तीस है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ठीक है, हम मौलिक अधिकारों में पढ़ेंगे, ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार आपका क्या रहेगा? संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है, ये रहेगा आपका प्रस्तावना। दीर्घकालीन सपनों का विचार किसने बताया था? कृष्णा स्वामी अय्यर ने। राजनीतिक जन्म कुंडली किसने कहा किया? मुंशी ने। प्रस्तावना को कहाँ से लिया गया जी? यूएसए से लिया गया है। अगला है, अगला पॉइंट आता है जी, एक हुआ था बेरुबारी केस। बेरुबारी केस कब हुआ था? बेरुबारी केस, बेरुबारी केस हुआ था 1960 में। कब हुआ था? 1960 में। बेरुबारी केस के द्वारा सब क्या फैसला निकल गया जी? इसके द्वारा निकल के आया कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है, ये बेरुबारी केस में बोला गया। फिर एक और केस होता है जी जिसको कहा गया है केशव नंदा भारती केस। केशव नंदा भारती केस, ये कब हुआ जी? उन्नीस सौ तिहत्तर में। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि प्रस्तावना क्या है जी? संविधान का भाग है। प्रस्तावना क्या है जी? संविधान का भाग है। संसद इसमें बदलाव नहीं, इस, इसमें, इसमें तो कहा गया कि संसद प्रस्तावना में बदलाव नहीं कर सकती, संसद बदलाव नहीं कर सकती, ये बेरुबारी केस में कहा गया क्योंकि वो भाग ही नहीं है तो बदलाव नहीं कर सकती। लेकिन प्रस्तावना में कहा गया संविधान का भाग तो है, संसद इसमें बदलाव कर सकती है, संसद इसमें बदलाव कर सकती है, ठीक है जी, परंतु इसकी मूल भावना को नहीं छेड़ा जा सकता, मूल भावना को नहीं छेड़ा जा सकता। ठीक है जी, ये बात बोली गई केशव नंदा भारती केस के अंदर। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है जी आपका केशव नंदा भारती केस ने प्रस्तावना को क्या बताया जी? केशव नंदा भारती केस ने प्रस्तावना को बुनियादी ढांचे का सिद्धांत बताया, बुनियादी ढांचे का सिद्धांत किसके द्वारा बताया गया जी? केशव नंदा भारती केस के द्वारा बताया गया। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट है जी, प्रस्तावना की प्रथम लाइन क्या है? तो प्रस्तावना आपकी एनसीईआरटी की बुक में मिलेगा जी। प्रस्तावना की प्रथम लाइन क्या है? तो प्रस्तावना की प्रथम लाइन है हम भारत के लोग, हम भारत के लोग, ये प्रथम लाइन लिखी हुई है। इसका मतलब क्या हुआ? हम भारत के लोग लिखने का मतलब क्या हुआ कि भारत के अंदर इसका मतलब निकलता है, मतलब कि भारत में शासन जनता का होगा, भारत में शासन जनता का होगा। भारत में शासन किसका होगा जी? जनता का होगा। यानी कि भारत में सर्वोच्च शक्ति किसके पास होगी जी? तो भारत में सर्वोच्च शक्ति, सबसे ज़्यादा शक्ति किसके पास होगी? राष्ट्रपति के पास, प्रधानमंत्री के पास, जनता के पास है, किसके पास होगी? तो सबसे ज़्यादा शक्ति होती है जनता के पास। ठीक है, ऐसा प्रस्तावना कहती है। ठीक है, तो भारत में सर्वोच्च शक्ति जनता के हाथ में होगी। प्रस्तावना की प्रथम लाइन किसको दर्शाती है जी? तो लिख लीजिएगा, प्रस्तावना की प्रथम लाइन लोकतंत्र को दर्शाती है जी। किसको दर्शाती है? लोकतंत्र को। कि भारत में एक लोकतंत्र है, यानी जनता के हाथ का शासन होगा, तो इसका मतलब होगा कि भारत में क्या है जी? लोकतंत्र। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रस्तावना में संशोधन कितनी बार हुआ है, प्रस्तावना में संशोधन कितनी बार हुआ है, कितनी बार हुआ है, तो प्रस्तावना में संशोधन कितनी बार हुआ है जी? सिर्फ एक बार। कितनी बार हुआ? सिर्फ एक बार। कब हुआ है जी? ये हुआ था बयालीसवां संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, बयालीसवां संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। ठीक है, इसमें क्या गया हुआ? इसमें तीन शब्द जोड़े गए, इसमें तीन शब्द जोड़े गए, कौन कौन से जोड़े गए जी? समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष, समाजवाद जोड़ा गया, धर्मनिरपेक्ष जोड़ा गया, और आपका तीसरा जोड़ा गया अखंडता। तो प्रस्तावना में सिर्फ एक ही बार संशोधन हुआ। कब हुआ था? बयालीसवां संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। इसमें तीन शब्द जोड़े गए आपके, कौन कौन से? समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। इसके बाद है जी संविधान में आपकी प्रस्तावना के अंदर तीन प्रकार के न्याय का वर्णन है। प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय का वर्णन है। कौन कौन सा तीन प्रकार का न्याय है जी? आपका तीन प्रकार का न्याय है। सामाजिक न्याय, मतलब समाज में न्याय मिलेगा, आर्थिक न्याय, धन संबंधी न्याय मिलेगा, और आपका तीसरा मिलेगा राजनीतिक न्याय। क्या मिलेगा जी? राजनीतिक न्याय। तो प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय का वर्णन है? तीन प्रकार का, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। ठीक है, अब ये बात आती है जी, प्रस्तावना में भारत शब्द का प्रयोग कितनी बार हुआ है? तो प्रस्तावना में भारत शब्द का प्रयोग दो बार हुआ है जी। कितनी बार हुआ है? दो बार हुआ है। ठीक है, समझ आ गई जी आपको? ठीक है, तो ये था आपका प्रस्तावना का कंप्लीट टॉपिक। कल से हम स्टार्ट करेंगे जी संविधान का भाग पहला। ठीक है, आर्टिकल एक से लेकर चार तक के बारे में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में जिसका वर्णन रहेगा। तो ये हो गया है जी आपका प्रस्तावना। इसके अलावा अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करें जी, शेयर ज़रूर करें। जिन बच्चों को पॉलिटी पढ़नी हो, ठीक है, जिन मेरे भाइयों बहनों को पॉलिटी पढ़नी हो उनके पास प्लीज़ शेयर करें जी। Thank you, have a nice day.